वागर एक बार फिर से आपका आपने चैनल केशन व्लोगें और हम लोग पढ़ रहे हैं बायो फामाशुटिक्स वी फॉर्म सिक्स सिमिश्टर का और आज ही क्लास के हम लोग बात करेंगे इन टॉकिंटे इस ना अप्जॉक्शन आप डोजिस फॉर्म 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 फॉ जिर्णे श्टर्ण करते हैं दोस्तों ने और भी है आपज़ ब्रॉप्रॉं ग्रॉम फ्यों व्ह एक रिट्लें फ्मासा का सब्त है दोस्तों यह चले नश सब्प्रॉट फ्रॉटिक्व और नोल पर और वर्ट कि केंखें इसको पुराग्या नॉल पर और वहां अगर देन ओर तेके मैंने कहा कि जो दवाईया हमने इसके पहले जो फैल्टर सफेक्टिम पढ़ाता दोस्तों हमने ओर रूड के लिए टैबलेक्ट कैप्सूल सिरॉप सस्पेंशन इमल्शन एवरीफिंग जिसको हम मुह से लेते हैं मुह से पीते हैं मुह से खाते हैं बकल क अगर और यह जिसे हम दवाईयों को अपने बॉड़ी में गरहड करते हैं जिससे दवा जाती है तो वहां भी अप्चॉप्शन होगा अजा लिए बागी रूट से भी होता है तो वह कैसा एप्चॉप्शन होता है किस तरह से होता है तो उसके बारे पढ़ेगी इस क्लास म कि इस इसको एक और भूट सकते हैं एक्स्ट्राव सकते हैं तो पहला वर्ट सनुन अन पर और इस डराइब फॉड विच बीजिए कि अधर देन ऑरल रूट के लाबा तो देराुट सब्सक्राइब तो विचिए एक्सिप्ट दा बूट ऑन वारल वुट के लाबा तो देर सब्सक्राइब होते हुए नौ प्रकार की होते हैं नौ प्रकार को बारी बारी से नाम से बज़ देते हैं कि यह फॉलाइन नाइट आपस आप और रूट्स आप अबलेबल पहले हैं लेकिन मुह का जो रूट है जी आइटी के त्रूप को उससे दिना रहा है सब्सक्राइब के नीचे रखते हैं सब्सक्राइब के नीचे रखते हैं सब्सक्राइब के नीचे रखते हैं सब्सक्राइब के नीचे नीचे रखते हैं इसको पल्मोनरी रूट भी कह सकते हैं इसको हम इन्हेल करते हैं तो जो ना कुछ नेजर इस पर आते हैं जैसे के करसी टोनिन और सब्सक्राइब करें दो अध्यागों इसकोडा नेस के लिए और मेरी स्कुछ और सब्सक्राइब तो पीते नहीं हम आंकों बढ़ाते हैं तो इस इस सब्सक्राइब करते हैं जैसे कि इंसुलिल का इंजेक्शन जो डापटीज के पेशन वह सब्सक्राइब अगला है आई इंट्रा मस्कुलर रूप इसकी बात कर लेते हैं वहां पर बनाता है और बनाने के बाद महां पर रगस्टोर होता है और धीरे दिरे ब्रूड़ इस इंट्राइब कि इस तरह प्रौज प्रफ्रिश प्रव्लम से लोकल प्रव्लम में या अलग अलंसों प्रव्लम सोती हैं उनकी से इसका इस्तमाल किया आता है अलग पादार के नौ रूट है अब इन अलग प्रकार के नौ रूट है इनके क्या फैक्टर सफेक्टिंग है अब इसको समझेंगे और इनके वाले बाते करेंके इसमें ज्यादा इस ज्यादा थे बारे में आपको यादा पढ़ लाएं कुछ नेजर ने कुछ दुदीन है इसको आपको ब्रेट परना है ठी इस रूट का इस्तवाल करते हैं तो क्या जी ओर से जादा बिटर है कि यह बिटर है तो देखें अब्जॉप्शन के के से दिखा जाए तो और सबसे अच्छा इसने माल आता है कि और ब्रोज़ेंस पॉन होते हैं वह टेक्निकली बहुत सस्ते होते हैं बाकी रूट के बड़े इसके हमारे कुछ एडवांटेज हैं जिसका इस्वाल करके हम अपना और रूट से ज्यादा अच्छा रजट हम इससे पास सकते हैं तो आपकर में शेडिन है एडवांटेज ऑफ दीस रूट्स तो चार इडवांटेज हम बाल पाई डिसकस करेंगे पहरे द्वां कर देते हैं तो जितना हिस्सा हमारे लीवर पे चला गया और जितना हिस्सा करेंगा और जितना हिस्सा लीवर में चलागे और वह किसी काम कर नहीं हो खराब हो जाता है इस इस पॉल फश्ट पास मेंटाबोलिजम तो जाता ही प्रती बाल बेटी कम हो जाएगी और बाल बेटी कम उन्हें का एक्सल घट जाएगा दवा का रिस्पॉंस कम हो जाएगा लेकिन अगर इस रूट का इस्तमाल करते हैं तो यह दवा इस रूट के द्वारा डारेट जाएगा कभी भी हमारे लीवर नहीं जाएगा और सब लीवर नहीं होगा इसका सबसे बड़ा द्वार्ट इसकते हैं कि फिकॉस बाइब इस रूट्स ड्रग नेवर पास फ्रॉंदा जी आईटी एंड लीवर तो देर इस नो चांसे आप गार्ट फॉस्ट पॉस्ट पॉ गार्ट में जाता है और लमारे थाल खाने पयर नियाता है और गेस्टरिक आसे अलों होता है जिसको गास्ति जूस चैनल चुस्ट को नियुक्त एहरी तो जो लिवर पार ओप थालएगा दोख के ने थे लुए सबांगे कर से अब आपकर जाए हैं उन चुस्ट वारा पार गास्तिक निट बेस्टिक तरह में सब्सक्राइब करते हैं और इस सब्सक्राइब दिटेटिक आप गया सब्सक्राइब प्रश्रूट करें है कि और यह सबसे ज्यादा तेजी से एक्षान होगा इसका एक्षान तो पुछ तो दीरे हैं लेकि और ज्यादा तेजी एक्षान देता है पेट में जाएगा डिसिंटिग्रेट होगा 10-15 मिनट फिर आपके एक्षान होगा 10-15 मिनट फिर यानि एक्षान आने में हो सकते हैं आजे से खंटे लेकिन इन केसिज में ड्रग बीना जी आईट को पार किये बीना ताम ज्हां किये डारेक्ट आपके पहुच रहा है जल्द इस दौब जो है एक्षान भी लंबे समय तक हो सकता है क्योंकि कुछ नोचेश में डिपोर्ट बनता है खास और पर डिपोर्ट की बात की जाया तो आईएं इंट्रमस्कुलर में डिपोर्ट बनता हुए डिपोर्ट क्या होता है आपने सुनाओंगा मेजा डिपो गावार डिपो कानपूर्ट डिपोर्ट गहें डिपोर्ट सुना है डिपोर्ट बतलब एक ऐसा एरिया जहां पर बस इकठ्था होती है कई रूट की बस इकठ्था होती है उसी तरह से जो हम आईएंग को इंजक्शन लगाते है कि अपने मसल्स में तो उस मसल्सके अंदर अप्र तो हच्चार जाएं यहां सब्सक्राइब करते हैं जो तो इससे क्या होगा और यह दो चाहरा है और देर तक निकलेगा तो जो जो जाएगा तो इसका अचाहा दुट्रण्ट हो जाएगा यह तो यह ओवराल इसके अट्वर्टेज होंगे सर दिसको करेंगे कि इनके अलग इसको रिखते हैं इसके हैं इस पहुता यह खागी होता है इसके साथ खाला क्या होता है जो किसी के सिल्टी के पहुंचेंगे और अपना एक्सथन देना शुरू कर लेंगे जैसे किसी का हार पर हो रहा है किसी कि आरे तक्कत है तो इसको जीटी अधी सब्सक्राइब रखो जीब के नीचे रखो तुरग घुलती है और तुरग हार्ट पें चेश्ट पें हैं काडिया करेश्ट के दिक्कत उसको लग रही है तो आइसो सार्वाइब और आइसो सार्वाइब दायनाइटरिट सब कुलोजिमा फॉट्पड पर जोएं यह कोती हैं कि सब्लिक्वाइब वोड के थूरु दी जाती है इसमें इसके कि रिखिणे कि दा सब्लिक्वेट ब्रग बेर वे प्लेक्ट इनुदा और टॉल के दिज्वाइब इसलिवल अट अप्ट ब्लॉट शें तो इसका है पहला क्विक आइक्सित बहुत जल्दी है करेंगा दूसरा जो आपने लिखा था यहां पर नहीं होता है यह तीन आइक्सित यहां माले आप दिख सकते हैं अब बात करते हैं को सब्सक्राइब कर यह है अगर जिस दवा को हमको जीव के लीचे रखना है तो एक चीश तो क्लियर है उसका स्वाथ बहुत जाड़ा मैंटर करेगा अगर कोई दवा बहुत बिटर बहुत कड़वी है तो वह हम उस दवाता इस्तमाल अब सब्सक्राइब कर सकते तुरल बोटिंग हो जाएगी क्लियर तो हम लिए सकते हैं कि दोश्ट्रक्स बिचार बिटरिंग टेस्ट दे कैनाट वी उस्तमाल करेंगी लेकिन जो ट्रक्स हमारे सलाइबा में नहीं बुलेगा इसकी सॉल्विल्टी खराब है वह हम ऐसे ड्रक का इस्तमाल नहीं कर सकते तो क्या लिएगे दोश्ट्रक्स बि टीसरी बात है कि अगर हो सकता है कि हमारे किसी को मोँ में चाले पड़े हो जो लोग पांख भूणका सुपाधी हों कि तो उसकेश के भी यह है थोड़ी सी ब्रक के अबजॉप्शन के दिटर को सकती है प्रोब्लम से कुछ प्रोब्लम कर सकते हैं, अब हम बात करें के अगी हैं, जो में बहुत बोल रहा हूं कि आपको लिखना है, नोट्स पनाना है, खुद से नोट्स पनाओंगे तो ज्यादा अच्छा कर पाऊंगे, और रिवीसे जल्दी अच्छा हो रहा हैं, बाकि कर आप प्रोब्लम से नोटी पर्मेवियर्टी, यह पर्मियबिर्टी, यह प्रमियबिर्टी पहला है, जो ध्रुट है, वो हमारे बकल लूखोसा ने पर्मियबल दूना थे, आप तो इस वाले लिए अब इमेजिन कीजिए आपके माउथ के अंदर जो पुर्ण बूल गया अब पुरे मुंब भाइलेगा तो आप अमेजिक एक जीप के नीचे वाली लिए ठीक है इस इस वाल शॉक्ट पैलेट इस वाल शॉक्ट पैलेट आप देखिए और एक जीप क सबसे कम होगा जीप नीचे और गालो से तो क्योंकि गालो से नीचे जीप के नीचे से सब्सक्राइगा जाता है तो वहां पे कैलोटीज बनती है तो सबसे जादा मुझा हमारा जो एक लॉप से होता है ठीक है तो आसानी स्क्राइग और यहां पर में खिक बाद आईगी तो यहां भी वही फैक्टर का होगा क्या ड्रग का नेचर लाइपो फिलिक होना चाहिए क्यों दोस्तों लाइपो तो वहां पेर जान है तो एक लॉप करिंझे ख कर दोचो नेयो चीसजय तो कर कैक्ट थे ज्योंद आवलीट जा। बो दॉपकर का इस बडेंग नेया मुवसा फिल को यह लाएफ ए पंधने तो बादी आस्टे बिस्क्राइव क्वर्त धर उपत्टे खुक्धर है अ सब्सक्राइब दूजरा प्रॉपर्टी जो बागती प्रॉपर्टी तो अब इसमें क्या है ड्रक का नेचर डोज़स फार्म उसका बॉलकुलर वेड उसकी आइलिक देचर उसकी लाइको फिरॉपर्टी इसका पर्टिसर। यह सारा रेचल आपको से मोहीं लिखना है जो अभी इससे पहले आपको पनाता है जो भी आपको सही लिखे अब बार बार इसे डिसकस करेंगे हैं आपकी के वी आपको देखते हैं दूसरा है वह और हैं दोस्तों क्या है घृजवयर हासी है यह जाइट है यह लुग हमास देरह और पीछे से रख Tu ava really It is called तो बहुत सी ब़ाया राते हैं घृट आपको देआए तो एक रूट यह और एक रूट पीछे वाला भी है तो पीछे से रूट को देते हैं यहां तो बीच में लीवर पड़ता है वह लीवर का परिक काफी ड्रग दे रहे हैं और यहां तक आने हैं तो बीच में लीवर पड़ता है लेकिन पीछे से भी पहुचेगा लेकिन एक जो वेन होती है इसका लाब होता है एक्स्ट्रा हीमोडियल बेन यह जो है यह जो है पीछे से स्टार्ट होती है और लीवर तक नहीं जाती है अगर जो द्माइन 50 परशंट जो द्माइए इस पास होती है तो जो द्माइए इस मेर से पास होगी वह बार पास कर जाएगे नहीं होगा अगर यह सकते हैं कि अगर को 20% हो रहा है और उसी को रेक्टर से देगे तो 5-10% ही मेटाबोलिजम फ़स्ट पास होगा नहीं दमाओं की बारी में इसकते हैं कि आप इस गिवें फो रेक्टर रूट पास प्रॉंग एक्स्ट्राहिमोडियल बेग विच्ट्राहिमोडियल बेग वि इस वे तो रेट आप फस्ट पास मेटाबोलिजम इस डिक्रीज दैन और उसके बड़ा कम बूजाता है एक और बहुत पायदा है क्योंकि जब हम ड्रग ऊपर से नीचे तरह पहुँचाते हैं और लिवर को पार करता है लिवर और जिए आईटी के अपर पार्ट में एक ए यह जाता है और द्रग की चांसे सब्सक्राइब जाता है यह जाता है उसलिए और ड्रग का मिटाबोलिजम और जाता है और ड्रग की बार्वेट्री चांसे सब्सक्राइब जाता है यह जाता है यह भी है कि दा एंजाइम सी वाइपी थी एफॉर इस नौट प्रिजेंट इंटार रिजन आप लोवर इंटेस्टाइन सो वें डिवन रेक्टल कूट दें इस एंजाइम के नौट डिग्रेट यह अब अब पुछ इसके डिसे डिसेडवांटेज भी है इस तो होगया है कि जो रिट अप्र ड्रग रिजीज है और अप्छलों फिक्स है यह थोड़ा सा स्लोर है थोड़ा सा धीरे काम करता है क्योंकि ड्रग को उल्टा चाढ़ाना उपर से नीचे आना असान है नीचे से अब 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 आपको अगया इस ता ग्रेवटी अक्टिव रांसपोर करके दिश्वाल लेजाना स्लो गॉसिस होगा तो यह थोड़ा सा स्लोर है इर्रेगुलर है थे नहीं रहता है हम इसा परसेंटेज वालवेटी फिक्स होगी और अन्प्रडिक्टेबल है कि हम कहां कहा सब्सक्राइब करते हैं कि अगर आपके पीछे आपका फीकल मैंटल हुआ है अगर थेक है उसके लोगर इंटस्टाइंग में पास फीकल मैंटल हुआ हुआ है आप तो वो ड्रक के एप्जॉप्शन रिट को का निए पेट का साफ होना जरूरी है पेट खाली नहीं है प्रिट को सुरों देता है तो पेसे इस सफरीं फ्रॉप्राइशन या प्रिजलें सोब्सक्राइब कर दाओं धार ने अगर बात करते हैं कि क्यों जरूरत है हमको रेक्टर देने कि भाइट लुट क्यों पीछे से डाल रहे हो तो लेकिन इसके डिक्कत जाहें कब देते हैं किस केस में रेक्टर रूट करते हैं तीन केस में जब पेसे बहुत जादा वोटिंग कर रहा हो या कुछ भी खिला रहा हो तो दोड़ी कर रहा है तो उसकेस में आप जो की दमाद देंगे औरल आप बोस नहीं है कोमा में तो इसका इस्तिवाल हम लोग कर सकते हैं कर सकते हैं यह और तीसरा है या पल्मोनरी अडिस्ट्रेशन जिसको हम करते हैं करते हैं सबसे पहली बात के वाद उन दवाव का इस्तिमाल कर सकते हैं जो बोलाटायल या गैस्ट्रेशन नहीं करते हैं हम लोग वरटायल या गैस्ट्रेशन नेचर का हैं उसका इस्तिमाल करते हैं तो इसका सबसे बढ़ा खायदा क्या है कि यह हमारे ओरल गुट से लंग्स पे जाता है तो लंग्स में होते धेर सारे अंगूर के गुच्छे जी हां अंगूर के गुच्छों को जादा सब्सक्राइब करते हैं तो ड्रक का अब्जॉप्शन रेट जादा होता है और रेट ऑफ जाप्शन भी फास्ट होता है तो नेच्पारीशन नेग्स पर देक्स तो यह तो पास होना नहीं है तो फस्ट पास्ट बलजब के चांसे बिलकुल नहीं है 100% वालोमेंटी होजाएगी तो बिकाज अच्छ पास्ट लिवर तो फस्ट पास्ट बलजब इस रिडियूच दिया है इस जीओ अब बात कर लेते हैं इसके नुक्सान क्या क्या है इसने क्या लिए कि पहला एक चांसे जी है कि अगर आपने बहुत दवाब खीचा तेज़ कि यह हमारे रूट से आएगा और यहीं पर होता है हमारा सबसे से पार्ट हार्ट जी है दिल हमारा तो चांसे बहुत रट टक होते हैं और यह इसका सबसे बादिशन कि पहला दिखा और दिखा को जब भुस को न्हीं हो कि मिंटेज नक्रेद्ट निवसके में सब्सक्राइब लुक्सान है ये बहुत बड़े साइज का पार्टिकल अगर अगर पार्टिकल उसाइज लो श्वीं heavier आ दोस्तों इसको नाट में और लाटालते हैं या कभी आपने शुक्त नाट हो पहले कि इस ओली वर गैसीज ए लिक्विट वर्म उसके रिए पहला प्रवाइड आप इसको लिक सकते हैं दूसरा प्रवाइड करें सकते हैं कि नाख में जो हमारा मुझा म्युकोसा है यह बहुत सौप होता है तो ड्रग का अब्जॉप्शन हमारे ब्लड में ज़ादा तेजी से होता है और ठीक है तो फायदे है नेजल व्यूकोसा इस इस वेरी सौप अद इस वेरी इजी तो राइड ऑफ ड्रग जोप्शन चैन फॉर्म नेजल व्यूकोसा इस वेरी फास्ट यह इसके फायदे है नेजल रोट के थू देनी का थीस्रा फायदे का है तो नाख के आस पास कोई नाख में सर्दी होई है नाग जाम है नेजल टी अब इस बात कर लेते हैं डिस इड्रग ही आसानी से पास हो सकते हैं यह पास हो जोगे जिनका पांटिकल साइब चोटा होता है लाइड़फिली ड्रग क्या होगे है अगर चार सब्सक्राइब चार्स चार सौ से एक हजाद ऑल्टन के साइच के हैं तो वह आराम से पास हो जाएँगे एप्सवार हो जाएंगे लेकिन जिसका हाइड्रोफिल में यह सिर्फ दो सो डाल्टन तक के ही मौनुकुलर वेट वाले को लेगा उससे बड़े पार्टिकल को एब जो आप नहीं कर पाएंगा तो पहला दिस रूट इस सुटेबल उल्ली फॉर ओली और नाइपो फिलिक नेचर आप ड्रग दे के नौट पास इजी वी दा हैट्रो अगला प्रॉब्लम कहा है कि पीज बैरी करना पीज का जो दवा दे रहें जो डाल रहे है उसका पीज रेज पांच से साथ 5.0 तो 7.0 के बीच ही होना चाहिए अगर पीज इस से ज्यादा हो जाएगा तो ड्रग बारा बहुत नात में खुजरी होगी इचिंग होगी चुचुनात होगी पेन होगा वह हमारे लिए सुटेबल नहीं है तो क्या भी सकते हैं कि तब प बात कर सकते हैं अगर को ऐसी दवा है किसे हैं हमको दवा हम नेजल रूट से रेते अगर किसी प्रिशन को संदी हुई है नाग जाम है या नाग में ब्लीटिंग हो रही है तो उस समय हम इस रूट का इस्तमाल नहीं कर सकते तो फॉल ना नेजल स्प्रें इप परसल सफरीं परसल में अगर्ण के लिए यह आई की रूट से जो डर्ग करते हैं तो ऑपने लिए उस्तमाल यह द्रॉक्त के मायोसीश ग्लुकोमा तो चलुकतों के लिए छो हम आई ड्रॉक्स जानते हैं वो इसकारिये इसकार इस्तमाल तो तो इस ऑखुला डोजस फॉर्म ब्रोप्प्राइब ग्रोप्राइब जिए और पहुत ही ज्यादा इस्टिव रूट है तो जो ड्रच वह ही जादा इस्टिराइब बैक्टेरिया वाइस से फ्री होना चाहिए इसमें सबसे बड़ी चीज क्या है कि जो आंखों से ड्रग हमारे भ्रड तक पहुसता है जो बीज का बैरियर है वह कॉर्णिया और कॉर्णिया एक बैरियर है लेकिन एक मुझी खुबसूरत बात यह है कि यह लाइपोफिलिक और हैट्रोफिलिक दोनों ही तरह की ड्रग को पास होने देता है इस मेलियर से अब्जॉक्शन बढ़िया होता है तो बिसिकली बैरियर इस कॉर्णिया फॉर दा एब्जॉक्शन आप्जॉक्शन आप्जॉ पहला है प्याइच और लाइक क्राइब्स पहला है और प्याइच बहुत कम है या बहुत जादा है तो आखों में कुझली होगी चुमचलाइच बहुत दिकलेंगे तो उससे ड्रग का अब्जॉप्शन घंटेगा दूसरा है प्याच और पार्मुलेशन जो आई डॉक्श प्याइच क्या है वह बहुत जादा तीसरा कितना एक बार में हम ड्रग डालते कभी आपने सुना है कि एक बल्टी को पने आपी भर दिया नहीं एक से दो पून डालते हैं ड्रॉप्शन माइक्रो लेटर का होता है यानि इसमाल एमांट में ही लेते हैं एब्जॉप्शन और चौका प्रेक्टर है ड्रग कांटाइक टाइम आपको में डाले को उस देरा आप लेटी रहें ताकि पूरी तरह से कार्णिया में डिश्टी रूट होके वह एब्जॉप्शन होगा बह जाएगी आपके बादी मासर होने माला नहीं है तो ड्रग कांटाइक टाइम सु आप पूरी आपको लोजी पढ़ा है को प्रस्में अब महां से तो बाहरें कर नहीं थे इसके थे हिए को पुछा गया तो बातने हैं बेस्टाइना रोड की विजानल आडिनिस्टीशन ऑट थे तो आप जानते हैं विजाइना क्या होता है यह बेसिकली फिमेल के लिए उसके आयता है तो जैसे हम लोगों ने देखा थे मेल्स के लिए या बोनों के लिए रेक्टर होता है उसी तरह से आप एक वेजाइना के थ्रू हम प्रण देते हैं यह कौल सी दौब इस तवाला यह बेजाइन पॉर्ट विजाइन रूट के तो आप चाहिए लोकाल एक्षिंट प्रूंगल नियुक्ट प्रूंग उप्रूंग प्रूंग करते हैं यह बेहतर क्यों है चुकि जो विजाइना होता है उसके अंदर ब्रेट इसल का एक काफी देंस नेटवर्क पाया जाता है और क्योंकि ब्लेट विजाइन इसलिए वहां पर ब्लॉट की सप्लाइज भी बहुत जाधा है और ब्लेट ड्रग का एब्जॉप्शन होने का चांसे भी बहुत जादा है तो ख्यारी सिप्ते हैं कि थे कुछ इसके अद्वांटिस देंस प्रूंग ब्लेट सब्लाइज ब्लेट जाएगा तो नहीं तो नहीं गैस्टी डिग्रेशन होता है तो विकाज इवाइब ता फॉस्टी डिग्रेशन प्रूंग दूसरा फाइदा है कि जो भी ड्रग छोटे साइज के लो मालकुमेट होते हैं उसकी परमीविल्टी बहुत जादा होती क्यों कि आप ब्रड बहुत देंस पाइजाते हैं तो जो जादा करेंगे तो द्रग भी आपका वह जाता है तो उसके डिच अबाटके आपके आपके परस्टनल हाइजीन को में नहीं किया है वहाँ पिसी इंटर कोर्स के टाइल पर यह बहुत वहां पर आपका वो डिश्ट्रॉय हो जाता है तो उस चेस पर आपका काम नहीं करता है तो यह था पुरा का पुरा दोस्तों एप्जॉप्शन चैप्टर बाधा फापर्शुटिस की यूरिट नमबर बन में दो चैप्टर था चैप नमबर टू डिश्ट्रिबूशन तो हम लोग उने एप्जॉप्शन यहीं पार्ट वन खतम कर लिया है नेक्स रेक्चर से हम इसका सकेंड पार्ट स्टार्ट करेंगे डिश्ट्रिबूशन नंदिया आपसे लिए सब्सक्रास है थेंग्यों सो मज